अस्सलाम वालेकुम। sabas best classes की बावर्ची सीरीज़ में आज हम इंशाल्लाह Chotu Bhai की मशहूर और मज़ेदार प्याज की पकौड़ियाँ बनाना सीखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं अब हम। सबसे पहले हम प्याज लेंगे और प्याज हमने लेनी है वन एंड हाफ़ के जी यानी डेढ़ किलो, और इसे आप स्लाइस कर लीजिए अपने हाथों से या फिर इस तरह स्लाइसर से, और इसके जो रिंग्स हैं वो आप सेपरेट कर लीजिए। देखिए फिर आप इसमें डाल दीजिए नमक, टेस्ट के हिसाब से नमक डालिए या फिर दो टेबलस्पून नमक डालिए और फिर कड़ी पत्ते डाल दीजिए। फ्रेश कड़ी पत्ते हमने इसमें ऐड किए और एक टीस्पून एवरेस्ट का गरम मसाला ऐड कीजिए। देखिए ये कुछ सीक्रेट्स हैं जो ये अपनी पकौड़ियों में यूज़ करते हैं। दो tablespoon red chilli powder डालिए, दो टेबलस्पून साबित धनिया डाल दीजिए और उसे आप अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए। अपने हाथों से मसलते हुए मिक्स कीजिए, ठीक है। फिर उसके बाद एक टेबलस्पून से थोड़ी ज़्यादा तिल हम इसमें ऐड करेंगे, यानी ये बावर्ची इसमें तिल डाल रहे हैं एक से डेढ़ टेबलस्पून, और इसे आप अच्छी तरह से मिक्स कीजिए। सारे मसाले प्याज पर अच्छी तरह से लगने चाहिए। अब हम इसमें एक टेबलस्पून अजवाइन ऐड करेंगे और अच्छी तरह से इसे भी मिक्स कर लेंगे। अब एक किलो बेसन यानी पिसी हुई चना दाल डाल दीजिए। चना दाल हल्की सी दरदरी पिसी हुई है, यानी थोड़ी सी मोटी मोटी पिसी हुई है, यानी मैदे की तरह बारीक नहीं है। अब इसमें हम थोड़ा सा पानी डालेंगे, यानी इन बावर्ची ने थोड़ा सा पानी इसमें डाल दिया और पानी डालकर इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए और फिर अब इसके पकौड़ियाँ बनाना शुरू कीजिए, ठीक है। इस तरह से पकौड़ियाँ बना लीजिए। देखिए आप इन, इसे बनाने का तरीक़ा देख लीजिए, यानी हाथ से ये किस तरह तेल में डालते हैं। देखिए गरम गरम तेल में इसे डालना है और हाई फ्लेम पर ही इसे फ्राई करना है। इसे मीडियम या लो फ्लेम पर फ्राई फ्राई करने की ज़रूरत नहीं, इसे हम हाई फ्लेम पर ही फ्राई करेंगे। बीच बीच में पलटते जाइए और अच्छी तरह से इन पकौड़ियों को क्रिस्पी होने तक फ्राई करके निकाल लीजिए। देखिए इसी तरह का परफेक्ट कलर और परफेक्ट क्रिस्पीनेस हमें चाहिए। तो देखिए इन बावर्ची ने इन पकौड़ियों को निकाल दिया एक थाली में। फिर उस पर ये डाल रहे हैं चटपट मसाला, थोड़ा सा गरम मसाला और नमक। अगर चटपट मसाला नहीं मिलता है तो चाट मसाला डाल दीजिए। चाट मसाला डालेंगे तो नमक डालने की ज़रूरत नहीं। इसे अच्छी तरह से मिक्स कीजिए और इन पकौड़ियों को गर्मा गर्म सर्व कीजिए। I hope कि आपको ये पकौड़ियाँ पसंद आई होंगी। पसंद आई है तो ज़रूर कमेंट करके मुझे बताइए और हाँ, वीडियो को लाइक और शेयर भी कीजिए। और अगर अभी तक मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सिर्फ एक बार सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन भी ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि मेरी रेसिपीज़ के नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। इंशाअल्लाह फिर मिलती हूँ एक नई और यूज़फुल रेसिपी के साथ। अपनी दुआओं में मुझे ख़ास याद रखना। Thanks for watching.